अभी जो आपका चैप्टर चल रहा है single phase induction motor चल रहा है, जो कि कल की वीडियो में मैंने पार्ट वन के अंतर्गत आपको बताया था और आज की वीडियो में मैं आपको पार्ट टू के अंतर्गत ये क्वेश्चन बताने वाला हूँ। यदि आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, या आप जाके इसकी ऑफिशियल यहाँ पर जो चैनल है Satya Excellent यूट्यूब चैनल, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। और हाँ, यदि आप इसका PDf Download करना चाहते हैं तो PDf का लिंक मैंने आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहाँ से आप जाकर आसानी से पढ़ भी सकते हैं और वहां से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए आज का क्वेश्चन शुरू करते हैं। जितने भी छात्र होंगे सभी से रिक्वेस्ट होगा आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहाँ पर कवर किया गया है। इक्कीस से शुरू करते हैं क्योंकि कल मैंने बीस तक आपको क्वेश्चन बढ़ता दिया था। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस से आता है, जिसमें पूछा जा रहा है कि एकल फेज प्रेरण मोटर में गति संवेदी अपकेंद्रित स्विच किस प्रकार के कुंडलन में जुड़ा होता है। दोस्तों ध्यान रखिएगा, आप एकल फेज प्रेरण जो मोटर होता है जिसको हम single phase induction motor बोलते हैं, उसमें गति जो होती है संबंधी अपकेंद्रीय जो स्विच होती है जिसको हम स्पीड सेंसिटिव सेंट्रीफ्यूगल स्विच के नाम से जानते हैं, वो आपका परिवर्तन कुंडलन होता है। और परिवर्तन कुंडलन अर्थात स्टार्टिंग जो winding होती है उसके साथ वो श्रेणी क्रम में जुड़ा होता है। अब इसमें जो आपका श्रेणी क्रम दिया गया है वो हमारा ऑप्शन में डी दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं परिवर्तन कुंडल के श्रेणी क्रम में, मतलब कि स्टार्टिंग winding के किस क्रम में, श्रेणी क्रम में ये आपकी जुड़ी होती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। डी ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी मोटर स्वतः आरंभ नहीं होती है, मतलब कौन सी ऐसी मोटर है जो कि सेल्फ स्टार्ट नहीं होते। आप सभी को मालूम होगा दोस्तों, तुल्यकालिक जो मोटर होती है अर्थात जिसको हम सिंक्रोनस मोटर भी कहते हैं, वो क्या होती है, सेल्फ स्टार्टिंग नहीं होती है। तो ये आपका जो सही हो जाता है ऑप्शन के अनुसार यहाँ पर आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है, तुल्यकालिक मोटर, और इंग्लिश में इसको बोला जाता है सिंक्रोनस मोटर। तो क्वेश्चन के अनुसार यहाँ पर हमारा बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि निम्न में कौन सी मोटर एसी तथा डीसी दोनों पर संतोषप्रद ढंग से कार्य करती है, मतलब कि सही ढंग से कार्य करती है। कौन सी ऐसी मोटर है जो कि एसी पर भी चलती है और डीसी पर भी चलती है, बिल्कुल सरलता से कोई भी दिक्कत नहीं आती है। तो दोस्तों एक मोटर है जिसको हम बोलते हैं सर्वत्रिक मोटर अर्थात यूनिवर्सल मोटर के नाम से जाना जाता है, जो कि यहाँ पर सी दिया गया। अब ये भी बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होगा कि सर्वत्रिक मोटर क्या है, तो सर्वत्रिक मोटर को ही हम बोलते हैं यूनिवर्सल मोटर, ध्यान रखिएगा। तो यूनिवर्सल मोटर जो होता है आपका एसी और डीसी दोनों पर ये आपका चल सकता है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होता है। और सिंगल फेज जो आपका होता है ये आपका एकल कलीय एसी श्रेणी आपका जो होता है श्रेणी मोटर अर्थात सिंगल फेज या एसी श्रेणी मोटर भी इसको हम नाम से जानते हैं। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी।
बिल्कुल करेक्ट आंसर सी ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि सार्वत्रिक मोटर कैसी मोटर होती है। जो यूनिवर्सल मोटर होती है वो कैसी मोटर होती है, श्रेणी प्रकार का या एक एकलीय प्रेरण या तुल्यकालिक, या नीचे आपको देखने को मिलता है शंट। तो दोस्तों आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो यूनिवर्सल मोटर होता है वो आपका एक कलीय श्रेणी मोटर अर्थात single phase AC series motor होती है, और ये जो आपकी मोटर होती है एसी और डीसी दोनों पर आपूर्ति पर चल सकती है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। ए ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे, सभी लोग मिला लीजिएगा। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि एकल कला प्रेरण मोटर की धारिता अर्थात जिसको कैपेसिटी बोला जाता है वो किसके द्वारा सीमित होती है, स्पंदमान बलाघूर्ण के या एक समान बलाघूर्ण के या असमान बलाघूर्ण के या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों ध्यान रखिएगा, जो एकल कला प्रेरण मोटर की जो धारिता होती है वो मोटर में आपका उत्पन्न जो स्पंदमान होता है उसके आघूर्ण पर निर्भर करती है, और इसमें जो स्पंदमान दिया गया है वो हमारा ऑप्शन में यहाँ पर ए दिया गया है। तो क्वेश्चन के अनुसार जो हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। ए ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि निम्न में से किस एक अकलीय एक कलीय प्रेरण मोटर जिसमें अपकेंद्रित स्विच नहीं होती है। अपकेंद्रित स्विच का मतलब आप समझते हैं जो सेंट्रीफ्यूगल स्विच होता है उसी को हम बोलते हैं अपकेंद्रित स्विच, ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, जो अस्थायी संधारित चलित जो एकल कला होता है अर्थात परमानेंट कैपेसिटर जो आपका रन सिंगल फेज होता है वो आपका इंडक्शन मोटर में अपकेंद्रित स्विच अर्थात सेंट्रीफ्यूगल स्विच नहीं होता है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। डी ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे, सभी लोग मिला लीजिएगा। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ क्योंकि क्वेश्चन यहाँ पर थोड़ा सा दो पार्ट में हो गया। देखिए इसमें क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि वैक्यूम क्लीनर में किस मोटर का प्रयोग किया जाता है। वैक्यूम क्लीनर का नाम आपने सुना होगा, लेकिन आपको ये ध्यान नहीं होगा कि उसमें कौन से मोटर का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए दोस्तों, इसमें जो जरूरत पड़ती है उच्च अधिकतम गति की जरूरत पड़ती है, मतलब कि वैक्यूम क्लीनर में एकल कला श्रेणी मोटर अर्थात सिंगल फेज सीरीज मोटर का प्रयोग होता है, जिसे संधारित मोटर या सॉरी सार्वत्रिक मोटर अर्थात यूनिवर्सल मोटर के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। डी ऑप्शन हम क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर मारेंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि विद्युत चलित मोटर को बार बार चलाने व बंद करने की आवश्यकता निम्नलिखित में से किस अनुप्रयोग में होती है? मतलब कि किस में होती है, एयर कंडीशनर में या लिफ्ट और हाइस्ट में या ग्राइंडिंग मिल में या पेपर मिल में। दोस्तों जो विद्युत चलित मोटर होता है अर्थात जो इलेक्ट्रिक मोटर होता है उसको बार बार चलाने के लिए अर्थात फ्रीक्वेंट जो स्टार्टिंग होती है इसकी वो आपका बंद हो जाता है। और बंद करने की आवश्यकता ये इसलिए पड़ती है क्योंकि लिफ्ट और जो आप सभी को मालूम है लिफ्ट में हमेशा ऑन और बंद करने की जरूरत पड़ती है, इसलिए इसमें हमारा जो सही हो जाता है बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है लिफ्ट और हाईएस्ट। तो बार बार बंद करना और स्टार्ट करना ज़्यादातर लिफ्ट में ही होता है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, बी ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि सबसे मितव्ययी कम महंगी आंशिक अश्वशक्ति मोटर कौन से, मतलब कि सबसे जो शक्ति हॉर्स पावर में जो मोटर आती है वो कौन सी मोटर होती है। देखिए दोस्तों एक मोटर आपको आती है जो कि शेडेड पोल मोटर के नाम से जाना जाता है। ये क्या होता है, सबसे मितव्ययी होती है, मतलब कि वह तो कम यहाँ पर शक्ति की होती है और ये इसका यदि प्रयोग किया बात किया जाए तो ये बहुत ही छोटे छोटे कार्यों में किया जाता है। यदि हम बात करें उदाहरण के तौर पर तो खिलौने में ज़्यादातर इसका प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर जो आपका सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, छादित ध्रुव अर्थात शेडेड पोल के नाम से इसको जाना जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, डी ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी मोटर एसी और डीसी सप्लाई पर चल सकती है। मैंने आपको अभी बताया कि जो सार्वत्रिक मोटर होता है अर्थात जो यूनिवर्सल मोटर होता है वो एसी और डीसी पर क्या करता है, समान गति से चल सकता है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। तो यहाँ पर जो हमारा मैच कर रहा है ऑप्शन में, यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी मैच कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सार्वत्रिक मोटर दिया गया है, तो डी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर मारेंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि किस सार्वत्रिक मोटर की क्या विशेषता है। मतलब कि कोई भी हम सार्वत्रिक मोटर के बारे में बात करें तो उसकी विशेषता, इसकी विशेषता के बारे में तो इसकी क्या विशेषता हो सकती है। तो देखिए दोस्तों जो यूनिवर्सल मोटर होता है वो एसी और डीसी दोनों पर ये आपका बोलता पर समान प्रकार से चल सकता है, इसकी सबसे बड़ी विशेषता यही है। तो यहाँ पर जो हमारा मैच करा है ऑप्शन में सी ऑप्शन मैच करा है, तो क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है option number C correct answer हो जाता है। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि निम्न में से किस मोटर में अपेक्षाकृत उच्च आरंभिक बलागुण प्राप्त होगा, संधारित अंधा मोटर के या संधारित आरंभ मोटर के या स्लिप फेज मोटर के या परमानेंट स्लिप कैपेसिटर मोटर के। तो देखिए दोस्तों जो संधारित आरंभ मोटर होता है उसका प्रारंभिक और जो गतिक आघूर्ण होता है ये दोनों कुंडलों की धाराओं के बीच कोण पर निर्भर करता है, और जो संधारित होता है वो आरंभ से दोनों धाराओं के बीच कोण बढ़ जाने से आरंभिक जो टार्क होता है वो भी बढ़ जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है हमारा, जो सही मैच कर रहा है ऑप्शन नंबर बी मैच कर रहा है, तो बी ऑप्शन हम क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे, सभी लोग ध्यान दीजिएगा। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि एकल फेज संधारित आरंभ मोटर में कौन सा कथन सत्य है। मतलब यहाँ पर आपको स्टेटमेंट दिया गया है कि इसमें जो आपको चार स्टेटमेंट दिया गया, आप स्टेटमेंट को पढ़ लीजिएगा और आपको सभी लोग इसको कमेंट में बताइएगा कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। मैं सबका यहाँ पर देखूंगा कि कौन सा ही इसका आंसर देता है और मैं कमेंट में ही आपको आंसर दे दूंगा कि हाँ आपने सही बताया। आप सभी ऑप्शनों को पढ़ के बताइएगा कौन सा ऑप्शन इसमें सही है। चलिए मैं इस क्वेश्चन को नहीं बताऊँगा आपको। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि निम्न में किसमें सहायक वाइंडिंग अलग करने के लिए सेंट्रीफ्यूगल स्विच का लगाया जाता है। जो सेंट्रीफ्यूगल स्विच होता है वो किसकी वाइंडिंग को अलग करने के लिए लगाया जाता है। बहुत इजी क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए संधारित प्रारंभ मोटर होता है, आपने नाम सुना होगा, उसकी सहायता जो सहायक कुंडलन होती है उसको अलग करने के लिए, जो संधारित प्रारंभ मोटर होता है उसकी सहायक कुंडलन को अलग करने के लिए सेंट्रीफ्यूगल स्विच लगाया जाता है। अब ये लगाने का रीजन है, क्यों लगाया जाता है, इसका रीजन है क्योंकि दोस्तों इस मोटर में जो लगे संधारित होते हैं और जो आपका सहायक कुंडलन होता है और इसमें केवल मोटर होता है उसको स्टार्ट करने के लिए ये लगे होते हैं। और जब मोटर क्या होता है सत्तर से अस्सी प्रतिशत गति पहुंच जाती है तो सेंट्रीफ्यूगल जो स्विच होता है वो अलग कर देता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार जो हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। सभी लोग मिला लीजिएगा, यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि रिलेक्टेंस मोटर, बस इतना ही क्वेश्चन में पूछा गया कि रिलेक्टेंस मोटर। आगे यहाँ पर ऑप्शन दिया गया कि स्वयं प्रारंभ होने वाली मोटर है या एक नियत गति की मोटर है या डीसी उत्तेजना की आवश्यकता नहीं होती है, या डी ऑप्शन दिया गया कि सभी विकल्प सही है। तो दोस्तों आप हमेशा ध्यान रखिएगा रिलेक्टेंस मोटर जो होता है एकल कला तुल्यकालिक मोटर होती है, जिसमें बहुत सारे गुण होते हैं, जैसे कि ये क्या होते हैं स्वयं आरंभ होने वाली मोटर होती है और एक नियत मोटर भी होती है, और इसका जो यहाँ पर इसका जो घूर्णक होता है एक पिंजरा प्रारूपी मोटर की तरह होता है, इसीलिए इसको स्क्वायरल केज के भी नाम से जाना जाता है इस मोटर को। तो यहाँ पर जो आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। सभी विकल्प क्या है बिल्कुल सही है। तो ये आपका सभी इसके गुण होते हैं। तो यहाँ पर हम मारेंगे क्वेश्चन के अनुसार डी ऑप्शन करेक्ट आंसर। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि एकल कला प्रेरण मोटर का शक्ति गुणांक आमतौर पर होता है, पश्चगामी होता है या हमेशा अग्रगामी होता है या इकाई होता है या इकाई से जीरो दशमलव आठ लीडिंग तक होता है। दोस्तों ये भी क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। एकल कला प्रेरण मोटर का जो शक्ति गुणांक होता है वो आमतौर पर पश्चगामी होता है। अब इसका कारण ये है पश्चगामी होने का, इसका कारण है कि मोटर की जो कुंडल होती है उसमें प्रेरक गुण का होना है, लेकिन मोटर की जो सहायक कुंडल होती है उसके साथ अस्थायी कैपेसिटर का प्रयोग करके शक्ति गुणांक को हम सुधार भी सकते हैं, ये भी आपका रीजन होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार जो हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, ए ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे।
अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि यदि एकल फेज प्रेरण मोटर सामान्य से गति चलती है, मतलब कि सामान्य से गति पर चलती है, तो सबसे संभावित त्रुटि क्या हो सकती है? यदि सामान्य से कम गति पर चलती है उस समय इसमें क्या संभावित यहाँ पर हो सकता है? तो देखिए दोस्तों, यदि कोई भी मोटर है, सिंगल फेज मोटर है, वो सामान्य से धीमे गति से चल रही है, तो त्रुटि का सबसे संभावित जो कारण होगा वो होगा कि जो शाफ्ट होगा उसमें धारण किए गए जो बेरिंग होगी वो क्या होगी, घिस गई होगी, इसके कारण वो क्या चलेगी, धीमे चलेगी। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाता है कि घिसे हुए वायरिंग है, तो ए ऑप्शन हम बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे, घिसी हुई बेरिंग है, ठीक है, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि शैथिल्य मोटर किसके लिए उपयुक्त है, मतलब कि जो शैथिल्य मोटर होती है उसका प्रयोग इसमें से किसमें किया जाता है, ऑप्शन आपके सामने है। तो देखिए दोस्तों, शैथिल्य मोटर ध्वनि उपकरण के लिए प्रयोग की जाती है और यहाँ पर रीजन भी इसका प्रयोग करने का, क्योंकि इसके जो रोटर होते हैं उसमें कोई भी खांचा का कुंडलन नहीं होता है, इसलिए इसका ज़्यादातर प्रयोग किया जाता है, ध्वनि उपकरण में ही किया जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हम मारेंगे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर, सी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं और इसका पीडीएफ का लिंक मैंने आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, यदि आप पीडीएफ भी देखना चाहते हैं तो पीडीएफ भी देख सकते हैं, आसानी से वहां से आप पढ़ सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर उनतालीस को देखते हैं। इसमें कहा जा रहा है कि विभक्त किलोमीटर में चलने वाली वाइंडिंग खाली स्थान होना चाहिए, मतलब किस प्रकार की वाइंडिंग होनी चाहिए, उच्च प्रतिरोध और निम्न प्रेरकत्व, या निम्न प्रेरकत्व और उच्च प्रेरकत्व, या उच्च प्रतिरोध और उच्च प्रेरकत्व, या निम्न प्रतिरोध और उच्च निम्न प्रेरकत्व। तो दोस्तों आप हमेशा ध्यान रखिएगा, ये भी आपका क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अब इसमें क्या होता है, जो विभक्त कला होता है जिसको हम स्लिप्ड फेज बोलते हैं, उसकी रनिंग वाइंडिंग का प्रतिरोध कम तथा प्रेरकत्व क्या होता है, अधिक होता है। और अधिक होने से जो प्रक्रिया जो प्रतिघात होता है जो अधिक होता है, मतलब कि एक्सेल होता है, वो क्या हो जाता है, एक्सेल बराबर टू पाई एफ एल हो जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। दोस्तों आपको क्वेश्चन कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। फिलहाल दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।